कब से सोच रही हूँ कि थोड़ा सा तबीयत ठीक होगी तब व्लॉग बनाऊंगी, थोड़ा सा ये हालात सुधरेंगे तो फिर पॉडकास्ट बनाऊंगी, ऑफिस से छुट्टी मिल जाएगी, बच्चों की तबीयत ठीक रहेगी, सब काम हो जाएंगे तो पॉडकास्ट बनाने आऊँगी। लेकिन क्या कभी ज़िंदगी के काम ख़त्म हुए हैं? और इस इंतज़ार में करीबन छः महीने का वक्त तो गुजर ही गया ना कि मैंने आपसे आके गुफ्तगू करने का वादा किया था, किया था ना। लेकिन आज कहाँ जाएंगे Faiza बेगम और उनके जुल्फ़ों वाले गुलफाम? हाँ तो आ गए हम, स्वागत नहीं करेंगे। <laughs> हाय गाइस, नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं हूं Aashi Basra और आप मुझे देख रहे हैं मेरे YouTube channel A Delhite's Life in England since 1995। या कहिए कैसे हैं आप? नमस्कार, साधुवाद। वैसे सच क्या कमाल के लोग हैं आप सब। आप लोगों ने इतने टाइम से पंचायत नहीं लगवाई, ना ही मुझे संदेशा भिजवाया। ऐसा भी क्या आलसपन। हाँ <laughs> इसको कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। हाजिर हूँ आपके सामने, आपके पास, हमारी पंचायत में। कैसे हैं आप सब? हम सब पर मेरे इष्ट महाकाल शिव की कृपा रहे, नज़र रहे हम सब पर। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंते हृदयारविंदे भवम भवामी सहितम नमामि। तो शुरू करें आज की पंचायत। वैसे तो कहने को इतना कुछ है, इतना अरसा गुजर गया है और इतने सारे व्लॉग्स आए गए, लेकिन फिर भी मैं हमेशा कोशिश करती रही हूँ त्योहारों पर, कोई ऐसे दिन हो, त्योहार हो, कोई ऐसा अवसर हो तो व्लॉग बनाकर ना सही लेकिन छोटे शॉर्ट्स बनाकर आप सबको त्योहारों की शुभकामनाएं भी दे दूँ और कभी-कभी वक्त बेवक्त आपसे आके मिल भी लूँ, चाहे वो मेरे पुराने ब्लैक एंड वाइट गानों की कुछ लाइनें होती हैं तो मिलती रही हूँ, इतनी भी शिकायत नहीं कर सकते आप, क्यों? तो इस नए साल में बहुत कुछ हुआ। सबसे पहले आप सबको नए साल की बेहद शुभकामनाएं। वैसे तो हमारा तीसरा चौथा महीना आ गया है, लेकिन हर महीना उस नए साल का नया ही होता है, क्यों है ना? तो इस साल श्री राम मंदिर की भी आप सबको बेहद शुभकामनाएं। हमारे राजा राम हैं, वो हमारे राजा राम थे, हमारे इतिहास, हमारी भावनाएं, हमारे संस्कार का हिस्सा है श्री राम। तो आप सबको श्री राम मंदिर की स्थापना की बेहद शुभकामनाएं। हम तो परदेश में बैठे हैं तो नहीं जा सकते दर्शन करने, लेकिन आप सब तो ज़रूर जा सकते हैं और कुछ गए भी होंगे, है ना? तो हमारी तरफ से भी वहाँ पर सादर प्रणाम करिएगा।
और इस साल I think हम वर्ल्ड कप भी हारे क्रिकेट में और बहुत दुख भी हुआ। जब भी वर्ल्ड कप होता है हम यहाँ परदेश में बैठकर भी उसको देखते हैं, साथ साथ हंसते हैं, साथ साथ रोते हैं और बहुत ही ज़्यादा निराश हुए मैं और मेरे बेटे हम सब देख रहे थे वर्ल्ड कप, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, there is always a next time, है ना। हाँ, तो आज हम बात करेंगे जो इतने टाइम से पेंडिंग है, वो है हमारे यूट्यूब व्लॉगर्स जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं हमारी सोसाइटी को, और पहले भी हम जिनके बारे में बात करते आए हैं वो है इब्राहिम्स फैमिली, ख़ासकर फ़ैज़ा बेगम और उनके जुल्फ़ों वाले गुलफाम। उनके विषय में हमारी कई बातें पेंडिंग है जो कि आज हम उसका एक हिस्सा तो ज़रूर कवर करेंगे, ठीक है ना। सच है, अगर मैंने अपनी इस पंचायत के पॉडकास्ट से कुछ पाया है तो वो है बहुत से ऐसे प्यारे प्यारे दोस्त, मेरे हम ख्याल ऐसे एनलाइटन्ड खुले जहन वाले दोस्त पाए हैं जिनको मैं बहुत ज़्यादा वैल्यू करती हूँ, चेरिश करती हूँ। खूबसूरत दिल वालों की दोस्ती बहुत नसीब से मिलती है, है ना। बेशकीमती प्यारे रिश्ते बटोरे हैं मैंने अपने इस पंचायत और यूट्यूब ब्लॉग के पॉडकास्ट पर। I cherish you and your presence. Emotionally I am attached to you. I love reading each and every messages of yours. मेरी कोशिश रहती है कि मैं हर एक मैसेज का जल्द से जल्द जवाब दे सकूँ। पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि मेरे दरवाज़े पर कोई आके खटखटा रहा है। जब भी आपको कोई मैसेज आता है और मेरा दिल करता है मैं जल्दी से आपसे दरवाज़ा खोल के बातें करने लग जाऊँ <laughs> तो इसलिए मेरी कोशिश रहती है कि मैं उस दिन जब भी मुझे उसका पता चले, नोटिफिकेशन मिले, और अगर मैं चाहे ऑफिस में भी हूँ, कुछ भी कर रही हूँ, अगर मुझे पता चलता है उस नोटिफिकेशन का तो मैं ज़रूर जवाब देना चाहती हूँ और जवाब देती हूँ। I feel genuinely humbled and blessed. अगर मैं किसी मैसेज का जवाब नहीं दे पाती हूँ तो आप यकीन माने मेरी नज़र के सामने से वो मैसेज नहीं गुजरा होगा, अदरवाइज़ मैं उसको ज़रूर एक्नॉलेज करूँगी। तो अब हम शुरू करते हैं अपनी पंचायत का पॉडकास्ट, और जैसे कि हमारी रवायत रही है हमारी पंचायत की चाय पिलाने की, क्योंकि चाय बिना चैन कहाँ रहे। <laughs> मुझे चाय बहुत पसंद है और दोस्तों की महफिल में तो चाय ज़रूर चाहिए होती है, क्यों, क्या ख्याल है। तो इस व्लॉग की चाय, जैसे कि मैंने पिछले व्लॉग में जो सदियों पहले डाला था उस व्लॉग में <laughs> बताया था कि अगली बार जो हमें चाय पिलाएंगी तो वो है पानीपुरी और हफीज़ा मोना सहर। शायद वो इस वक्त यहाँ मौजूद भी नहीं होंगे क्योंकि उम्मीद नहीं होगी कि मैं आज ब्लॉग डालूंगी, लेकिन जैसे ही ब्लॉग के बारे में आपको पता चले पानीपुरी और हफीज़ा मोना सहर, जल्दी से चाय पिलाइएगा हम सबको, ठीक है ना। आपकी ड्यूटी हमने लास्ट टाइम ही लगा दी थी, तो इसलिए बहाने की कोई गुंजाइश नहीं है। तो अगले पंचायत के पॉडकास्ट में चाय बनाने की और चाय पिलाने की जिम्मेदारी देते हैं हम स्नेहा बंगलुरु और चिक्कू 2022। <laughs> एक तो मुझे इतनी हंसी आती है, इतने प्यारे प्यारे मासूम से नाम है आप सबके यूट्यूब पे। आ, मेरे ख्याल से एक है मेरा पुराना लैपटॉप। <laughs> कृपया अपने नाम भी लिख दिया कीजिए मैसेजेस के नीचे, ताकि मैं उस तरह ही आपसे मुखातिब हूँ, ठीक है ना। कई बार पहले भी मुझे कईयों ने पूछा कि चाय ये क्या पिलाने का तरीका। देखिए हम पास तो नहीं बैठे हैं ना, बदकिस्मती से दूर बैठे हैं, लेकिन इस पंचायत के पॉडकास्ट में या जब भी हम यूट्यूब ब्लॉग बनाते हैं उससे हम एक दूसरे से जुड़ते हैं, इमोशनली जुड़ते हैं। चाहे हम एक दूसरे का चेहरा देखकर, एक दूसरे का चेहरा क्या, ये तो बहुत नाइंसाफ़ी है, आप मुझे देख पाते हैं, मैं आपको नहीं देख पाती हूँ, लेकिन मैं जज्बातों से आपके साथ जुड़ी हुई हूँ। तो जब हम ऐसे बैठते हैं और बातचीत करते हैं, आप मैसेजेस डालते हो, अपने कमेंट्स करते हो, तो लगता है कि एक दोस्तों की महफिल जमी हुई है। तो चाहे अपने घर बैठे बैठे एक एक कप खुद बना के ही पीनी पड़े, लेकिन अगर साथ बैठ के पीते हैं तो ऐसे लगता है ना जैसे चाय साथ बैठ के ही पी जा रही है, राइट। जब भी पंचायत का पॉडकास्ट होता है उसमें कहते हैं कि चलिए चाय बना के पिलाइए, जिम्मेदारी लगाते हैं किसी की, तो उससे एक जुड़ाव का एहसास होता है, लगता है हम साथ जुड़े हैं। तो चाय पिलाने का तरीका ये है जो हमेशा से वंदना वंदना भारद्वाज पिलाती रही है हमें। अगर आज भी आया वंदना तो चलिए मुझे चाय पिलाइए एक एक्स्ट्रा कप अपने हाथों से। तो हर एक के मैसेजेस में नीचे जाके एक कप चाय का जो इमोजी है अगर डाल दिया जाए, जिसकी भी ड्यूटी लगती है तो मज़ा आ जाए, है ना। तो ये एक तरीका है हमारा चाय पिलाने का, वर्चुअल चाय पिलाने का। तो मीठी चाय की चुस्कियों के साथ अगर कोई भी बातचीत शुरू की जाए तो उसका मज़ा दोगुना हो जाता है, ठीक है ना। वैसे हमारी बातें तो कभी ख़त्म नहीं होंगी, होनी भी नहीं चाहिए, हमेशा ही कुछ कहने और कुछ सुनने को रहना चाहिए, है ना। इन गुज़िश्ता दिनों में जबकि मैं नादारद रही, मैं गायब रही बहुत सी मसरूफियात की वजह से, तो बहुत कुछ गुजरा, बहुत कुछ हुआ पूरे विश्व में, हमारे हिंदुस्तान में। चंद्रयान अभियान की सफलता पर आप सबको बेहद शुभकामनाएं। मैं और मुझ जैसे कई हिंदुस्तानी यहाँ विदेश में बैठकर भी अपने चंद्रयान अभियान से जुड़े रहे हैं और एक ऐसा गर्व महसूस किया है टीवी पर देखते हुए, एक ऐसे आंसू भराते हैं, ऐसे भावातिरेक होकर हिंदुस्तान से जुड़े हुए हैं, इसका एहसास पल पल दिल में रहता है। तो आप सबको हमारा हिंदुस्तान आसमान छू रहा है, उसकी शुभकामनाएं। क्यों इतने दिन से मैं ब्लॉग नहीं बनाया, पॉडकास्ट नहीं बनाया? क्योंकि इब्राहिम्स के रोज़मर्रा के बेबुनियाद, बेमतलब और खोखले से ब्लॉग्स की बखिए उधेड़ने का जो मोर्चा संभाल रखा है मेरे फेलो यूट्यूबर्स ने, तो उनकी वजह से मैं संतुष्ट थी कि वो सब चीज़ें कवर कर रहे हैं, जैसे नेहा फैज़ी, coffeebee और aajkichaye, I think ये सब बेहतरीन तरीके से कवर कर रहे हैं। रोज़मर्रा की जो चीज़ें मैं कवर नहीं कर पा रही हूँ, तो मुझे ये संतुष्टि है कि हाँ ये सब काम चल रहा है। जो कि गलत तरीके से इन्फ्लुएंस करते हैं, गुमराह करते हैं हमारे समाज को, उनका पर्दाफाश होना ज़रूरी है, तो मैं अपना नज़रिया भी आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। आप सब भी उन बातों को नोटिस कर रहे हैं जो कि इब्राहिम्स को लगता है कि दूसरों की नज़र से ऐसे ही गुजर जाएगी। जी नहीं, जैसे कि बात कर रहे हैं हम उनके दुबई से आए हुए फेक अवार्ड का, तो जो बात आप सब ने महसूस की और डिस्कस की एकदम वही मेरा ख्याल था, क्योंकि मैडम किचन में किस तरह से धारा प्रवाह जो मैसेज था उस पर लिखा हुआ वो पढ़ के बता दिया तुरंत के तुरंत, खड़े खड़े बिना हाथ में लिए। उससे मैडम के हाव भाव से साफ पता चल रहा था कि उनका ही कारनामा है, जो वही आर्ट क्लासेस करती है ना, ये अवार्ड भी उन मैडम का ही बनाया हुआ है अपने जनाब के कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए और पब्लिक को दिखाने के लिए। कहते हैं ना, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, तो इतनी चालाक ना बनिए कि आसमान की तरफ देखकर उड़ेंगी तो ज़मीन पर आकर ही गिरना पड़ेगा। क्यों? और आप सब ने उसका साइको एनालिसिस बिल्कुल ठीक वैसे ही किया था जो कि मैं भी सोच रही थी यहाँ, जिस तरह से उसका रिजिड बॉडी मूवमेंट, उसका पीठ करना कैमरे की तरफ और एक अजीब सा ऑकवर्ड मूवमेंट उस वक्त किचन में बन गया था, जिससे कि साफ पता चल रहा था कि मैडम आप खुद तो कंफर्टेबल हो जाएं, क्योंकि आपका जो किया गया ड्रामा है ना, ये देखने वाला से तो हजम नहीं होता। ये जो फर्जी फ़ैज़ा बेगम है जो बात बात पे टसुए बहाती है, आंसू बहाती है, वो दरअसल उनका क्राई फॉर अटेंशन है अपने छपरी मियाँ की तरफ से। क्योंकि आखिर इंसान कितना कितना झूठ बोलेगा, कितना फेक बिहेव करेगा, कितना ड्रामा करेगा, कितना फैब्रिकेटेड लाइफ जिएगा, तो इसका असर मेंटल हेल्थ पर तो पड़ेगा ही, है ना। हम जो तासिराना, जो कि हम इंसान कुदरतन झूठ को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, हमारी आत्मा झूठ को बर्दाश्त नहीं कर पाती है। जब भी हम झूठ बोलते हैं हमारे चेहरे पर एक और लकीर बढ़ जाती है। जब भी हम समाज के सामने अपने आप से भी झूठ बोलते हैं तो चेहरे पर थोड़ी सी कालिख तो पुती जाती है ना। तो मैडम के चेहरे से तो वो एविडेंट है, इतना सारा पैसा होते हुए, इतने ज़्यादा आराम होते हुए, इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ होते हुए, ब्यूटी पार्लर जाते हुए, ट्रीटमेंट्स करवाते हुए, उसके बावजूद भी मैडम के चेहरे पर चमक कम और खिसियानापन बहुत ज़्यादा है। क्यों, क्या बात है? हम जब भी एक फेक ज़िंदगी जिएंगे तो हमारी रूह को, आत्मा को घुटन होगी ही। सच है कि छपरी गुलफाम सिर्फ और सिर्फ पैसे और स्टेटस के लिए फ़ैज़ा बेगम के साथ है, और फ़ैज़ा बेगम अपनी इनसिक्योरिटीज़ और एक मर्द की ज़रूरत, क्योंकि उसका उसके बिना तो कोई वजूद ही नहीं लगता, सिर्फ इस वजह से वो छपरी के साथ है। तो अपने छपरी के अटेंशन के लिए ये इनसिक्योर मैडम बात बात पर कभी तो आंसू बहाने लग जाती है और फिर उसको खुशी के आंसू कहकर पर्दों से ढकती है, या फिर खिसियानी हंसी हंस के खीसे निपोड़ती रहती है। जब उसका मियाँ बात कर रहा होता है तो पीछे वो अजीब सा मुंह बनाकर कि जैसे कि उसको समझ ही नहीं आ रहा कि वो ज़िंदगी में कहाँ खड़ी है, इस तरह का बिहेव करती है। तो कितना ऑकवर्ड हो गया उनके व्लॉग्स देखना फ़ैज़ा बेगम का।
ना तो अपना कुछ टेस्ट रहा है, ना ही उसका अपनी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है कि मियाँ उस अगरबत्ती के स्टैंड में कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहा था, वो उस अगरबत्ती के स्टैंड में उतने ही इंटरेस्टेड लगे जितने कि वो अपनी फ़ैज़ा बेगम में रहते हैं। <laughs> क्यों, क्या ख्याल है? हाय रे, सारी दुनिया सुधर जाएगी, लेकिन ये जो फ़ैज़ा बेगम है ना, उसकी हरकतों में कोई फ़र्क नहीं दिख रहा है। हर बार ये madam yes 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 yes. Madam ये इस नागिन बनके किसको डसने का इरादा है? ये अपनी अदाओं से अपने नॉट इंटरेस्टेड छपरी गुलफाम को, हाँ ये इसकी यस से इतना ज़्यादा पक चुकी हूँ ना मैं, I am sure कि आप सब भी पक चुके होंगे। क्यों ये यस यस, मैं तेरी दुश्मन, दुश्मन तू मेरा, मैं नागिन तू सपेरा, यही कहना चाहती हूँ ना मैडम। और इसका गुलफाम सपेरा बन के बीन बजाता है। बस ये ही दोनों किचन से यहाँ, यहाँ से किचन, किचन से dining table, yes yes yes. यकीन माने आज तो मैं जल्दी में व्लॉग बना रही हूँ ताकि इसकी शुरुआत हो सके और मैं फिर धीरे धीरे व्लॉग्स बनाती रहूँ। बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि जो हम देख पाते हैं वो शायद हम दूसरा नहीं देख पाता, या अगर हमारी नज़र से वो चीज़ गुजर जाए हम उसको नज़रअंदाज कर दें। एक का अपना एक नज़रिया होता है, पर्सपेक्टिव होता है, तो जो कि हम एक दूसरे के साथ शेयर करने के लिए तो यहाँ पंचायत में बैठे हैं, है ना। तो यकीन माने अभी तो मैं एक छोटी मोटी बातों को कवर कर रही हूँ, लेकिन हमारे बीच करने के लिए अभी बहुत सी बातें हैं। फ़ैज़ा बेगम की।